Rabridaar Kheer खाना अगर आपको बेहद पसंद हो तो इस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। बहुत ही अच्छी रेसिपी है फ्रेंड्स। सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने इस वीडियो में बताए हैं जिससे आप बहुत ही अच्छी सी खीर घर में बना सकते हैं, बिना तामझाम के, बहुत ही कम समय में। बहुत ही मलाईदार और बहुत ही स्वादिष्ट ये खीर बनके तैयार होती है। अगर आपने कभी भी खीर नहीं बनाया है तो भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर से देखिएगा बिना स्किप किए हुए।
तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं।
Rabridaar Kheer बनाने के लिए सबसे पहले हम दूध लेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध लिया है, तो ध्यान रखिए फुल क्रीम ही दूध लें, इससे खीर जो है ना बहुत ही मलाईदार और रबड़ीदार बनके तैयार होती है। अब दूध को हम क्या करेंगे, बॉईल कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दूध में बहुत अच्छी बॉईल आ रही है। अब हम क्या करेंगे, दूध को हम जला लेंगे। दूध को आप जितना जलाएंगे उतना ही बढ़िया सा खीर बनके तैयार होगा। यहाँ पे हमें क्या करना है, एक तिहाई जितना दूध को जला लेना है। तो यहाँ पे दूध को जलने दें। यहाँ पे फ्लेम को आप मीडियम या लो रख सकते हैं। तब तक हम चावल को देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है 100 ग्राम चावल। तो ध्यान रखिए डेढ़ लीटर दूध के लिए 100 ग्राम चावल ही ले। और चावल के जो दाने हैं वो बहुत ही छोटे होने चाहिए, इससे जो है ना खीर बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है। अगर आपके पास ये छोटे वाले दाने वाले चावल हो तो इसे ही ले और वॉश करके जो है ना आप 10 मिनट के लिए साइड में रख दें। इसमें पानी वगैरह नहीं डालना है। चावल को बहुत अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है, साइड में आप रख दें। तब तक हम दूध को जला लेंगे। दूध को जलाने में आपको कम से कम 15 से 20 मिनट लग सकते हैं। एक चीज़ का और भी हमें ध्यान रखना है, 100 ग्राम से ज़्यादा चावल नहीं लेना है। तो चावल को साइड में रखते हैं और चलते हैं दूध के तरफ। ये देख सकते हैं दूध में बहुत ही अच्छी बॉईल आ रही है। दूध बहुत अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। साइड से भी आप इसे स्क्रैच करते रहें ताकि मलाई जो है ना अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए। इस तरह से अगर आप इसे स्क्रैच करके दूध में मिक्स करेंगे तो दूध बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसी स्टेज में हम डालेंगे इसमें जो हमने चावल को वॉश करके रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो चावल को इसमें डाल दें। खीर बनाते समय हमें 2-3 चीज़ों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि दूध जो है ना फुल क्रीम ले और चावल भी छोटे दाने वाले ले और बहुत अच्छे से दूध को गाढ़ा ज़रूर से कर ले। अब इसे आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद इसे हम पकाएंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, फ्लेम को मीडियम या लो रखेंगे और बीच-बीच में आप इसे ज़रूर से चेक करते रहें ताकि चावल जो है ना नीचे चिपके नहीं और दूध ऊपर से गिरे नहीं। आप बड़ा सा पतीला ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे छोटा सा पतीला लिया है, लेकिन आप जो है ना इसे बड़े से पतीले में ही बनाएं ताकि ये बहुत अच्छे से पके और दूध ऊपर से गिरे नहीं। और यहाँ पे आपको 15 से 20 मिनट लग सकते हैं इसे पकाने में। ये टोटली डिपेंड करता है फ्लेम के ऊपर, आप कितना ज़्यादा फ्लेम को ऊपर नीचे करते हैं। और एक और चीज़ का ध्यान रखना है, चावल हमें 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं लेना है। 12 से 15 मिनट तक मैंने इस खीर को पका लिया था। देख सकते हैं दूध बहुत ही गाढ़ा हो चुका है और चावल जो है ना ऑलमोस्ट पक चुकी है। बस 10% का कसर ही बाकी है जो कि अभी हम पूरा करेंगे। यहाँ पे इस तरीके से साइड से भी आप इसे स्क्रैच करते रहें ताकि बहुत ही बढ़िया सी मलाईदार खीर बन के तैयार हो।
अब यहाँ पे हम इसमें डालेंगे खीर को बहुत ही रबड़ीदार और मलाईदार बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे कंडेंस मिल्क। अगर आपके पास हो तो ज़रूर से डालें, वरना ये ना हो तो आप इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच जितना कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। अगर आपके पास हो तो ज़रूर से डालें, इससे बहुत ही बढ़िया सा थिकनेस आता है और टेस्ट तो बढ़िया आएगा ही। तो यहाँ पे इसे डाल दें। उसके बाद जो है ना इसे आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आप क्रीम डालते हैं तो क्रीम को बहुत अच्छे से फेंट के डालें। घर में जो मलाई आती है दूध के ऊपर उसे भी आप इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया सा स्वाद आता है। इसके साथ ही स्वाद के अनुसार यहीं पे चीनी डाल दें। तो यहाँ पे मैंने आधा कप के आसपास ही चीनी डाला है। वज़न से देखेंगे तो ये सौ ग्राम चीनी है। तो मैंने चीनी और चावल की क्वांटिटी सेम ही रखी है। अगर आप दूध में कंडेंस मिल्क डालते हैं तो चीनी की मात्रा कम रखें। अगर आप कंडेंस मिल्क नहीं डालते हैं तो चीनी की मात्रा थोड़ा ज़्यादा रख सकते हैं। अगर मीठा ज़्यादा पसंद हो तो थोड़ा और चीनी आप ऐड कर सकते हैं। अब इसे आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद चार से पाँच मिनट जितना इसे पका लें। ये देख सकते हैं चार से पाँच मिनट जितना मैंने इसे पका लिया है। कलर भी चेंज हो गया है और बहुत ही मलाईदार ये दिख रही है। इससे ज़्यादा इस खीर को हम नहीं पकाएंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। देख सकते हैं कितना मलाईदार दिख रहा है और बहुत ही स्वादिष्ट ये बनी हुई थी। खीर को हमेशा इसी तरीके से आप चेक करें कि यह बहुत ही गाढ़ा हुआ है कि नहीं। करछी के पीछे वाले साइड में ये देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से जो है ना दूध चिपक रही है, यानी कि दूध जो है ना बहुत अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। इसी स्टेज में आप क्या करें, गैस को बंद कर दें। उसके बाद बहुत ही अच्छे से इसे ठंडा होने दें। ये देख सकते हैं कितनी मलाईदार और बहुत ही रबड़ीदार ये बन के तैयार हुई थी। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स। इसी तरीके का खीर जो है ना आप एक बार ज़रूर से बनाएं, आप सभी को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। बनाना बहुत ही आसान है। जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इस खीर को बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। अब इसमें ढक्कन लगा के आप इसे बहुत अच्छे से ठंडा होने दें। ध्यान रखें पूरी तरह से खीर को नहीं ढकना है, हाफ ही इसे ढक के ठंडा होने दें। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से मैंने खीर को ठंडा कर लिया है और देख सकते हैं कितना बढ़िया सा पपड़ी जमी हुई है, यानी कि मलाई की जो है ना पपड़ी बहुत ही मोटी सी जमी हुई थी। अब इसे आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। ये देख सकते हैं खीर कितना बढ़िया से गाढ़ा हो चुका है। तो बहुत ज़्यादा खीर को नहीं पकाना है, जब इसमें थोड़ा सा दूध बचा रहे तभी आप गैस को बंद कर दें, क्योंकि ठंडा होने के बाद जो है ना खीर बहुत ही गाढ़ा हो जाएगा। तो चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी सी खीर बन के तैयार हुई है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने इसे सर्व कर लिया है। अब बारी आती है इसकी गार्निशिंग की। तो आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो उससे आप इसे गार्निश कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पिस्ता लिया है, थोड़ा सा बादाम लिया है और थोड़ा सा मैंने रोज़ के पेटल से इसे गार्निश कर दिया है। तो आप चाहे तो इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं, आपको जो भी नट्स पसंद हो उससे आप इसे गार्निश कर सकते हैं। अगर आपके पास केसर के धागे हो तो उसे भी आप गर्म दूध में डाल के उससे भी इसे गार्निशिंग कर सकते हैं। तो जब भी कोई मेहमान घर में आए या कोई भी स्पेशल ओकेज़न हो तो आप इस खीर को बना सकते हैं।
बहुत जल्दी ही राखी का त्यौहार आने वाला है, उसमें भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना और सबसे अच्छी बात क्या है, बहुत ही कम समय में ये बन के तैयार हो जाती है। देख सकते हैं कितना बढ़िया दिख रहा है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करें और बनाने के बाद अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो ढेर सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और आने वाले राखी के त्यौहार में इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से बनाएँ, क्योंकि राखी बंधन ऐसा त्यौहार है जिसमें हमें मीठा बनाना ही होता है। तो इस रक्षाबंधन में अपने भाई का मुंह मीठा इसी खीर से करें। और बनाने के बाद अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।